नमस्कार दोस्तो दोस्तो आप सोभी लोग का बहुत बहुत सौगत है हमारे यूट्यूब चैनल के नए और फ्रेश वीडियो में दोस्तो आज के इस वीडियो में मताएंगे थाईराइड की समस्या को कैसे दूर किया सकता है दोस्तो थाराट की समस्या, टेंस ओन, खाने में आयोडिन की कमी या फिर आयोडिन का ज्यादा इस्तेमाल करने से दवाव के साइट एफेक्ट इसके अलावा अगर परिवार में किसी को पॉलेस थाराट की समस्या है तो इसके होने की संभाव ना ज्यादा रहती है पूरुसों से ज़्यादा मयलाई इस रोग से पीडित हैं जिसकी वज़ाद से कोई तरह की दूसरी विमारिया होने की खत्रा अब बॉय रहती है तो आज के इस वीडियो में हम बताएंगे कि कैसे आप अपने थायरायट की समस्या को दूर कर सकते हैं तो फ्रेंचले सुरू करते हैं आज के इस वीडियो को उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वास्ट हैगी कि अभी तक हमाई चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए और आयो हुए बेल लाइकम को दबल जिए ताकि हमारे आने वाली हर एक बीडियो करिया आप सुछी को मिल जाय करेगी तो फ्रेंच चलिए शरू करते हैं आज के से 72 नुश्ट को तो आपको इसमें सब्सक्राइब लेना होगा दो कप पानी और उसके बात से आपको जोट परेगी दो चमस अलसी के बीच को और इन दो चुज़े को उबाल लेना होगा दोस्तों इसे तब तक उबाले जब तक ये पानी एक कप रहना जाए और इसे उबालेने के बाद आप इसे छन्नी के मत से छान लिजिए आप इसे रोजाना सुबह सुबह खाली पेट सबन कीजिए दोस्तों या उपय आपके हाइपाईड़् या फिर हाइपाटराईड्स दोनों परकारे थाराईड़् को बहत ऊशन्नी से छटम कर देता है और दोस्तों आप इसका इस्तमाल लकातार से चार्दमाल करते हैं दोस्तों हमारा चनकारी पच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दिजिए और हमारा चैनल को स्ट्राइब कर दिजिए तो हमें इलते हैं आप से लिए वीडियो में तब तक के लिए आप से यह का बहुत बहुत धन्यवाद